तो जब ये एक्सपेरिमेंट किया गया भाई तो वो शिप तो गायब हो गया थोड़ी देर के लिए, मुश्किल से दस मिनट के लिए। लेकिन जब वो वापस आया तो जो शिप के जो सैनिक थे ना, जो मेटल की बॉडी थी ना, शिप की जो दीवारें थी, फर्श, किसी का हाथ निकल रहा था, किसी का पैर फंसा, किसी की आधी बॉडी फंसी, मतलब वो जो टेलीपोर्ट हुए थे और उसके बाद जब वापस आए थे तो सब चीज़ें मिक्स हो गई थी। तो वो कहते कि नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं था, वो तो ऋषि थे। पहला ग्रंथ जो योग पे लिखा गया था वो महर्षि पतंजलि ने लिखा था। और पतंजलि महर्षि के बारे में बोला जाता है कि भाई वो आधे इंसान आधे नाग थे, कि हमारे धरती पर जो सिविलाइजेशन है उसे बहुत पहले एलियंस ने ही बसाया है, और एलियंस बाहर से कहीं से नहीं आते, वो हमारे बीच में ही रहते हैं।
हाँ तो भाई स्वागत है अपनी जनता का नए podcast में। आज का podcast मैं कह सकता हूँ भाई बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आज के जो टॉपिक्स हैं बहुत ही ज़्यादा मिस्टीरियस होने वाले हैं, बहुत ही अनसुनी बातें आज हम बात करने वाले हैं उस बारे में। तो उसी के साथ आज हमारे साथ मौजूद है फिर से one more time Gaurav sir, जो कि हमें बताएंगे Time Travel की कुछ कहानियाँ और साथ ही साथ एलियंस एग्जिस्ट करते हैं नहीं करते हैं, क्या हम ही एलियन हैं, ऐसा कुछ है क्या, तो इस बारे में हम बात करने वाले हैं गौरव सर से। तो सर स्वागत है आपका वन मोर टाइम हमारे शो पे।
Thank you.
कैसे हैं आप?
बढ़िया बढ़िया भाई बढ़िया।
सर मजा आ जाता है आपसे बात करके ना, इतने इंटरेस्टिंग टॉपिक हैं आपके पास कि भाई बस ये होता है कि सुनते रहो सुनते रहो सुनते रहो।
सही में सर, और पिछले एपिसोड पे भी जनता ने बहुत प्यार दिया, तो फिर से तो हमें एक और एपिसोड करना ही था। तो सर विदाउट एनी डिलेज हम चालू करते हैं। हम
Time Travel से चालू करते हैं।
बिल्कुल Time Travel ही करते हैं आज एपिसोड में।
हाँ
आज हम ही ना Time Travel कर ले बैठे बैठे। चलो जी,
तो भाई Time Travel जो है ना,
पहले तो ये बताना पॉसिबल है या नहीं, थोड़ा कॉन्सेप्ट समझा दो हमें हमें भी और जनता को भी।
बिल्कुल भाई पॉसिबल तो है, पॉसिबल तो अभी पॉसिबल भले ही ना हो, लेकिन फ्यूचर में डेफिनेटली हो जाएगा ऐसा
अच्छा।
अच्छा।
लगता है मुझे, क्योंकि जिस टाइप से हमारी टेक्नोलॉजी एडवांस होती जा रही है ना, Time Travel फिर एक यूजुअल ट्रैवलिंग का वो भी बन सकता है। हाँ, बट उसका कोई मीनिंग नहीं है। लेकिन उस चीज़ का आपका ट्रैवल का मतलब ये होता है भाई एक प्लेस से दूसरे प्लेस जाना। यहाँ पर आप ट्रैवल कर रहे हो एक टाइम से दूसरे टाइम में, और उस चीज़ से अगर आप पास्ट की कोई चीज़ बदलते हो या फ्यूचर में कोई चेंजेस करते हो तो उससे पूरा जो सर्कल है वो पूरा बिगड़ सकता है।
हम्म।
तो I think इस ये टेक्नोलॉजी क्या पता अभी भी डेवलप हो चुकी हो, क्योंकि 1940 के टाइम से यूएस में रिसर्च चल रहा है, जो एरिया 51 जो बोलते हैं हम, जिसको एलियंस का पूरा गढ़ बोला जाता है। भाई ज़रूरी नहीं है कि वहाँ एलियंस ही हों, वहाँ पर ऐसे एक्सपेरिमेंट्स होते हैं। चाइना वाले भी इस चीज़ पर बहुत रिसर्च करते हैं, बट ये है कि ये सारी बातें आम जनता तक पहुँचती नहीं है।
हम्म।
Time Travel पर बहुत पहले टाइम से रिसर्च चल रहा है, अल्बर्ट आइंस्टाइन के टाइम से, क्योंकि जब वो उस टाइम थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी दे चुके थे तो अभी तक उस चीज़ पर ऐसा तो हो नहीं सकता ना कि आगे फर्दर कुछ भी रिसर्च ना हुआ हो। बट ये है कि वो चीज़ जनता तक नहीं आई,
बातें बंद हो गई एक टाइम के बाद, एक टाइम पहले हो रही थी लेकिन अब बिल्कुल शांति है।
बातें बंद हो गई।
पहले पहले ये थे ना स्टेटमेंट की टाइम कांस्टेंट होता है, बट उनकी थ्योरी से बना time is relative.
Time is relative relative और उस चीज़ को हम किस तरीके से मैनिपुलेट भी कर सकते हैं। अब बात ये बात ये है कि भाई गवर्नमेंट के हाथ में आ गई, गवर्नमेंट के हाथ में सारी पावर है, आम आदमी को क्या चीज़ पता चलेगी, किस रूप में पता चलेगी, ये उनके हाथ में है। ऐसे बहुत सारे इतिहास में भी किस्से हो चुके हैं जहाँ पर Time Travel की कोशिश की गई या गलती से Time Travel हो गया। एक फिलाडेल्फिया एक्सपेरिमेंट है, उसके ऊपर डॉक्यूमेंट्री भी बनी है, बहुत सारे उस पर आपको आर्टिकल्स मिल जाएंगे।
अच्छा।
ये यूएस आर्मी का एक खुफिया ऑपरेशन था, उसमें गलती से Time Travel हो गया था। अब जब गलती से एक बार हो गया था तो भाई इनने आगे सेम टेक्नोलॉजी पर कुछ तो रिसर्च किया ही होगा अभी तक।
भाई थोड़ा एक्सप्लेन करो क्या था ये और डिटेल में बताओ स्टार्टिंग से, मजा आए।
भाई ये बात है 1943 की करीब, है ना। तो यूएस और जर्मनी के बीच में गर्मा गर्मी चल रही थी। टेक्नोलॉजी सभी देशों के पास सेम थी, बट यूएस के पास बेनिफिट ये था कि उनके पास अच्छे साइंटिस्ट थे, निकोला टेस्ला थे, आइंस्टाइन थे, और उनकी रिसर्च वगैरह सब थी यूएस के पास। यूएस क्या करता था, बाहर के देशों के जो अच्छे साइंटिस्ट है ना उनको भी अपने यहाँ की नागरिकता दे देता था, ठीक। तो निकोला टेस्ला जो थे वो वायरलेस इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिशन पर काम कर रहे थे, लेकिन साथ ही साथ वो और भी ऐसी बहुत सारी चीज़ों पर काम कर रहे थे जिस जो कॉन्फिडेंशियल थी, जिनके बारे में जनरली किसी को पता नहीं है, गवर्नमेंट को पता होगी। तो उन्होंने एक ऐसा डिवाइस बताया बनाया था, ऐसा बताते हैं, जो किसी भी चीज़ को इनविजिबल बना सकता था।
अच्छा।
हाँ,
अच्छा, मतलब ये यहाँ बैठा है तो ये इनविजिबल हो जाएगा।
इनविजिबल हो जाएगा ऑब्जेक्ट को, लिविंग पर्सन की बात नहीं चल रही अभी। एक ऑब्जेक्ट को, जैसे कि मान लो कि कोई एक कार है या कोई शिप है, उसकी पूरी फिजिकल बॉडी के साथ उस डिवाइस को अटैच कर दिया जाए तो थोड़ी देर के लिए वो चीज़ गायब हो सकती थी। तो जब इस चीज़ पर काम चल रहा था, ये एक्सपेरिमेंट अधूरा था, तब गवर्नमेंट को इसके बारे में पता था, तो उन्होंने निकोला टेस्ला से बोला कि भाई आप हमारी शिप को गायब कर दो, इस समय वॉर में बहुत मदद मिलेगी। अब ये पहले इन्होंने एक छोटी सी नाव पर एक्सपेरिमेंट किया तो भाई सक्सेसफुल रहा। सक्सेसफुल कैसे रहा? उससे नाव की लोकेशन चेंज हो गई। उन्होंने एक पर्टिकुलर जगह पर नाव को रखा, एक्सपेरिमेंट किया, तो वो 300 किलोमीटर दूर वो नाव पहुंच गई थी, यहाँ से गायब हो गई थी। मतलब वो गायब इनविजिबल नहीं हुई थी, वो जगह बदल ली थी, टेलीपोर्ट हो गई थी।
टेलीपोर्ट कह सकते हैं इसको।
तो उन्होंने बोला भाई ये तो बढ़िया है, यहाँ से टेलीपोर्ट करो और थोड़ी देर बाद वापस लेकर आ जाओ और हमला कर दो। तो उन्होंने बड़े वाले शिप पे किया। अब यहाँ शिप में क्या था, इन्होंने अपने ट्रूप्स को, अपने सैनिकों को भी रखा, क्योंकि भाई खाली जहाज को गायब करने का क्या मतलब है। तो जब ये एक्सपेरिमेंट किया गया भाई, तो वो शिप तो गायब हो गया थोड़ी देर के लिए, मुश्किल से दस मिनट के लिए। लेकिन जब वो वापस आया तो जो शिप के जो सैनिक थे ना भाई, उनकी हालत बता नहीं सकता। मतलब जो मेटल की बॉडी थी ना शिप की, जो दीवारें थी, फर्श, किसी का हाथ निकल रहा था, किसी का पैर फंसा, किसी की आधी बॉडी फंसी, मतलब वो जो टेलीपोर्ट हुए थे और उसके बाद जब वापस आए थे तो सब चीज़ें मिक्स हो गई थी, लिविंग नॉन लिविंग थिंग्स तो सब मिक्स हो गई थी। और उनका जो पूरा का पूरा जो बटालियन थी वो, उसमें से मुश्किल से तीन या चार लोग जिंदा बचे, बाकी सब फिर उसी शिप के साथ ख़त्म हो गए। इस चीज़ को इसलिए और वो रखा जाता है कॉन्फिडेंशियल, क्योंकि ये एक फील्ड एक्सपेरिमेंट था। अब इसमें अल्फ्रेड नाम का एक बंदा ज़रूर बच गया था, तो उसने जब वो रिटायर्ड हुआ, उसने पहले कुछ नहीं बताया, रिटायरमेंट के बाद फिर जाके उसने मीडिया के सामने बताया कि ये एक्सपेरिमेंट हुआ था, मैं इसमें था और जब मैं गायब हुआ तो शिप टेलीपोर्ट हुई, लेकिन मैंने Time Travel किया।
अच्छा,
Time Travel करके कहाँ गया वो?
Time Travel करके पहुंचा था वो फ्यूचर में। उसने ईयर मेंशन किया था 2137 में वो पहुंचा था।
अच्छा।
क्या बात कर रहे हो?
फोर्टीज की बात है यार वो।
1940 से 2137 में पहुंचा था। अभी चौ 2024 चल रहा, सोचो कितना आगे पहुंच गया था दस मिनट के उसमें।
इस दस मिनट के उसमें।
और सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग बात यह है कि यहाँ जो टाइम था वो दस मिनट का था, लेकिन वो बता रहा था कि वहाँ पर वो सात दिन रहा। उसने सात दिन कैसे वहाँ सर्वाइव किया, छुप के रहा जैसे तैसे। उसको ये भी नहीं पता था कि मैं वापस कभी आ भी पाऊंगा कि नहीं आ पाऊंगा, मैं तो फंस गया यहाँ पर। लेकिन फिर जैसे ही वो एक्सपेरिमेंट वहाँ ख़त्म हुआ पास्ट में, तो वो वहाँ से गायब हो गया और ये यहाँ पहुँच गया। भाई नासा भी बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स करती है, अमेरिकन गवर्नमेंट, हर कंट्री का अपना अलग रिसर्च चलता है, लेकिन वो इन्फॉर्मेशन पब्लिक तक नहीं पहुँचती। पब्लिक तक वही पहुँचता है जो उनको बताने के हिसाब का गवर्नमेंट समझती है। और Time Travel तो एक ऐसा जोन है जहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि इंसान ही, जो हम अभी करंट टाइम में एक्सपेरिमेंट करके पास्ट या फ्यूचर में जाएं। कभी-कभी ऐसे इंसिडेंट होते हैं जहाँ पर टाइम स्लिप की घटना देखी जाती है, मतलब बिना किसी मशीन के या फिर किसी अननोन रीज़न से पास्ट का कोई पर्सन यहाँ पर, मतलब अभी प्रेजेंट टाइम में या फिर फ्यूचर में पहुँच जाए, ऐसी घटनाएं भी देखी गई हैं।
अच्छा।
और हाँ, और एक तो जापान की घटना बहुत फेमस है वहाँ की, ये 1954 की घटना, मैन फ्रॉम टॉड। टॉड एक कंट्री का नाम है जिसको मतलब काल्पनिक कंट्री मानते हैं।
भाई थोड़ा डिटेल में बताओ कहाँ से आया था, क्या हुआ था, एक बार अच्छे से बताओ थोड़ा।
भाई ये घटना हुई थी जापान में, टोक्यो एयरपोर्ट पर 1954 में। तो जो दोपहर की फ़्लाइट जिसने टोक्यो में लैंड किया था, उसमें एक बंदा उतरा। उसकी जब चेकिंग चल रही थी तो उसने अपना पासपोर्ट दिखाया, उस पर लिखा था रिपब्लिक ऑफ टॉड। तो वो देखकर जो कस्टम के ऑफिसर थे या जो भी एयरप्लेन एयरपोर्ट की सिक्योरिटी के जो लोग थे, भाई वो चौंक गए, यार ये तो हमने कभी देखा ही नहीं है।
हम्म।
तो उसको अलग से बैठाला, पूछा भाई कहाँ से आए हो क्या, तो तो वो पूरे हर चीज़ सही बता रहा कि भाई बिजनेसमैन हूँ, ये काम करता हूँ, और उसकी सील वगैरह लगी हुई थी पासपोर्ट पर, सब कुछ एकदम वैलिड था, नकली वाला कोई काम नहीं था। लेकिन सब ये इस चक्कर में थे कि ये टॉड कौन सी कंपनी कंट्री है, इसका तो नाम ही नहीं सुना। तो एयरपोर्ट अथॉरिटी वालों ने क्या किया, उसके सामने वर्ल्ड का मैप रखा उस इंसान के सामने कि भैया कहाँ है तुम्हारी कंट्री, इस मैप पे दिखाओ हमको। तो वो मैप था 1954 के टाइम का, अभी तक कोई चेंजेस नहीं आए हैं, अभी भी वही मैप चल रहा है भाई, वही ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया ही है, है ना।
हाँ।
तो उस इंसान ने जगह जहाँ पर रखा वो कोई और कंट्री थी, वो टॉड नहीं थी।
अच्छा।
तो वो उन उस प्लेन में कैसे बैठ गया जो दूसरे पैसेंजर के साथ?
यही यही तो सोचने वाली बात थी। वो यही गुत्थी वो लोग सुलझा रहे थे कि भाई जब ये बंदा चेक इन किया होगा इसने या फिर टेक ऑफ के पहले इसने सिक्योरिटी चेक कराया होगा, तब इसको कैसे अप्रूवल मिल गया,
हाँ।
हाँ।
ये प्लेन के बीच में से कैसे आ गया, क्या हुआ। तो उन्होंने बोला भाई इसको अलग से रखते हैं। और देखो क्या है कि ये जब मामला था ये तो था भाई अपर लेवल का, ये Time Travel का मामला था या पैरेलल यूनिवर्स का, उनको या फिर लग रहा था कि कोई बहुत बड़ा फ्रॉड आदमी है, है ना।
हाँ हाँ।
तो एयरपोर्ट अथॉरिटी वालों ने थोड़े ऊपर वाले लोगों को कांटेक्ट किया होगा कि भाई आप आके इन्वेस्टिगेशन करो, एफबीआई वगैरह को, ये जो भी उनके यहाँ चलता होगा जापान में।
हाँ हाँ।
तो उसको एक कमरे में उन्होंने रख दिया अच्छे से, और कमरा पूरा उन्होंने कर दिया लॉक, कोई विंडो वगैरह कुछ नहीं, सब कुछ पैक एकदम। उसके बाद जब हायर अथॉरिटी के लोग आए, उन्होंने बोला कि भाई बंदा कहाँ है, उन्होंने बोला यहाँ पे है। ठीक, गेट खोला तो वो गायब,
अरे।
अच्छा।
वो गायब। और उसके जितने डॉक्यूमेंट उन्होंने अपनी कस्टडी में लिए थे, हाँ, वो उसके पास नहीं छोड़े थे, उसका सूटकेस, उसका पासपोर्ट, उसके जो भी डॉक्यूमेंट्स वो सब लेके आए थे, वो उन्होंने अपने पास रख लिए थे।
वो भी गायब।
उन्होंने बोला चलो अपने पास ये तो है। जब वो देखा तो वो भी नहीं था। बोले ये कैसे गायब हो सकता है, मतलब आदमी तो चलो फिर भी वैसे ही नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है कि उस जगह से भाग जाए, क्योंकि वो पूरे सिक्योर्ड उसमें रखा था,
एयरपोर्ट पे तो वैसी सिक्योरिटी इतनी होती है।
हाई सिक्योरिटी में कहाँ भागेगा वो इंसान। कैमरे वगैरह में भी कहीं पर भी नहीं आया उस टाइम, जो भी रहते होंगे, बट डॉक्यूमेंट्स उनके पास पे से गायब हो गए जैसे कभी थे ही नहीं। बट उन्होंने उस टाइम में उसके फ़ोटोज़ ले लिए थे, उसके पासपोर्ट का फ़ोटो ले लिया था, और जो फ्रंट पेज होता है उसका फ़ोटो लिया था, वो गायब नहीं हुआ।
उस बंदे अच्छा।
वो एक्चुअली में किया गया था, वो कोई फिजिकल चीज़ तो थी नहीं, डिजिटल फॉर्म में था या जो भी था, तो वो अभी भी इंटरनेट पर सर्कुलेट होता है। और वो इतने साल हो चुके हैं इस घटना को, साठ साल से ज़्यादा हो चुके हैं। जापान में इस मिस्ट्री को कोई सॉल्व नहीं कर पाया कि भाई वो बंदा प्लेन में आया कैसे, टॉड नाम की कौन सी कंट्री थी, क्योंकि Time Travel का केस होता तो वो ईयर वाला मिसमैचिंग होती ना कि भाई मैं दो उन्नीस सौ चालीस में चढ़ा था, पचास में पहुंच गया। यहाँ पर वो चढ़ा तो सेम टाइम में था, लेकिन वो कंट्री ही कुछ और थी, वो जगह ही कुछ और थी।
भाई ये कैसे पॉसिबल है यार?
ये भाई ये हो सकता है पैरेलल यूनिवर्स वाला केस, मतलब ऐसा बताया जाता है, हम अपने वेदों में भी वर्णन है, और बहुत सारे लोग इस टाइप की थ्योरीज को प्रेजेंट करते हैं कि भाई हम जिस दुनिया में जी रहे हैं हमारे साथ पैरेलल में सेम बहुत सारी दुनिया चल रही हैं, तो कभी कभी कुछ गड़बड़ हो जाती है भाई, यहाँ का वहाँ हो जाता है।
हाँ।
तो ये इस टाइप का टाइम स्लिप का केस था या शायद पैरेलल यूनिवर्स का केस था। तो ऐसी घटनाएं भी होती रहती हैं, ज़रूरी नहीं है कि इंसान ही अपनी तरफ से मशीन बनाए और Time Travel करने की कोशिश करे।
इसमें इसको तो हम ऐसे कह सकते हैं कि भाई भगवान कुछ फिक्स करना चाहता है तो उस बंदे को टाइम स्लिप करवा दिया, ऐसा भी हो सकता है।
हो सकता है भाई भगवान को मानते हो तो हो सकता है भगवान भी करवा देते हैं।
हम्म।
सही बात है भाई।
बट उसका पर्पस सॉल्व नहीं हुआ कुछ, वो कैसे
पर यार ये तो अलग ही चीज़ है।
कुछ भी सॉल्व नहीं हुआ।
हुआ, क्यों आया था, कुछ नहीं किया उसने but
The great mystery of Japan जो कभी सॉल्व नहीं हुई, कुछ पता ही नहीं लगा पाए भाई, ना बंदा मिला ना डॉक्यूमेंट मिले, फोटोज थे उससे क्या कर लेते वो लोग।
मानना पड़ेगा यार, बताओ यार।
लेकिन देखा जाए ये सब किस्से भी इस टाइम पीरियड पे हुए हैं, आजकल हम देखते हैं तो ऐसा कुछ सुनने को नहीं मिलता कि पिछले बीस सालों में यार।
एक्चुअली क्या था, ये इंसिडेंट बाहर कैसे आया, इसकी जानकारी लग गई थी न्यूज़पेपर वालों को, तो उन्होंने छाप दिया। अभी इस टाइम मीडिया पर कंट्रोल गवर्नमेंट का इतना ज़्यादा है, आपको नहीं पता कि हो सकता है कुछ घटना ऐसी हुई भी हो लेकिन सामने ही ना आई हो।
हम्म।
हाँ ये भी हो सकता है।
सही बात है भाई। भाई ऐसा कहते हैं कि माउंट कैलाश पे भी बहुत चीज़ें दिखती रहती है, आपने भी शायद उन वहाँ पर बहुत वीडियोस माउंट कैलाश पे आपने बनाई है, कुछ आप बता सकते
हाँ भाई,
एपी सेंटर कहते हैं उसको,
हो?
हाँ, उसकी डिस्टेंस भी बहुत कैलकुलेटेड है, एग्जैक्टली तो मुझे भी नहीं मालूम, शायद six thousand six hundred sixty six ऐसा कुछ बोलते हैं।
यूनिवर्स का पूरा।
मेन जो मिस्ट्री है कैलाश पर्वत की वो ये है कि वो एवरेस्ट से भी ऊंचा है, एवरेस्ट पर लोग चढ़ जाते हैं, उस पर नहीं चढ़ पाते। ठीक है, रीज़न क्या बताते हैं नहीं चढ़ने का, कि इसका एंगल कुछ इस तरीके का है, शायद सिक्सटी डिग्री या ऐसा कुछ एंगल है जिसकी वजह से इस पहाड़ पर चढ़ाई करना मुश्किल होता है। ठीक है, और ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, बहुत सारे तर्क देते हैं। बट क्या है कि ऐसा बताया जाता है कि कैलाश पर्वत पर भगवान शिव का वास है और वहाँ पर वही इंसान चढ़ सकता है जिसका दिल साफ हो। तो जो एक तिब्बती संत थे मिलारेपा, वो चढ़ गए थे अकेले, वही एक ऐसे इंसान है जो वहाँ की चढ़ाई कर पाए हैं। तो अगर 60 डिग्री वाले एंगल का लॉजिक लगाएं या ऑक्सीजन की कमी का लॉजिक लगाएं, जो आजकल के हाइकर्स के पास तो कितने अच्छे अच्छे इक्विपमेंट है, तो वो नहीं चढ़ पाते, लेकिन उस टाइम पे संत चढ़ गए थे। और दूसरी बात ये भी है, देखो
ये पूरा ऊपर तक पहुंच गए थे जिनका आपने नाम लिया है।
नहीं नहीं पूरा ऊपर तक तो नहीं पहुंचे थे, बट मैक्सिमम जो भी चढ़ाई करी वो इन्होंने ही करी है। टॉप पर तो अभी कोई नहीं पहुंचा है। लेकिन एक चीज़ और भी है सोचने वाली कि जब कोई कभी चढ़ा ही नहीं है, किसी को मालूम नहीं, लेकिन हमारे वेदों में या फिर जो किस्से कहानियाँ चलते हैं उसमें कैलाश पर्वत के बारे में सब बताया जाता है कि हाँ भाई यहाँ पर ये है, यहाँ पर एक लोक है, यहाँ पर ऐसा वैसा, तो भाई किसी ने तो कुछ देखा ही होगा ना।
हम्म।
एक चीज़ और भी है, जैसा कि बोला जाता है कि वहाँ पर टाइम जो है वो फास्ट चलता है, और ये तो घटना एक्चुअली में हुई थी, है ना। जो चाइना जो था जिसने अपने कब्जे में ले लिया था जब कैलाश पर्वत को, तो उसने रूस या जर्मन याद नहीं आ रहा, कुछ साइंटिस्ट लोगों को अनुमति दी थी कि आप चढ़ के रिसर्च कर लो। तो जब वो लोग गए थे ना, तो उन्होंने बताया कि भाई यहाँ पर हमारे बाल और नाखून इतनी तेज़ी से बढ़ रहे थे, फिर हमें पता चला कि भाई हमारी एज बहुत जल्दी बढ़ रही है यहाँ पर, यहाँ पर टाइम बहुत तेज़ चलता है। एक मिस्ट्री ये भी है, वहाँ पर टाइम टाइम जो नॉर्मल अपने पृथ्वी का टाइम है उससे तेज़ चलता है, एज जल्दी बढ़ती है, वहाँ हर कोई नहीं चढ़ पाता, लोगों को इल्यूजन्स वगैरह होने लगते हैं, है ना।
हम्म।
और बाकी जो उसकी पोजीशन है वो इतनी कैलकुलेटेड है, जैसे कि मतलब इंटेंशनली उस चीज़ के बारे में हमारे ग्रंथों में बात की गई, क्योंकि उसको शायद से धरती की धुरी ही बोला जाता है उसको, मतलब सेंटर पॉइंट ही बोला जाता है कैलाश पर्वत को।
और केवल इंडिया में नहीं, मतलब ऑल ओवर बहुत सारे जो भी रिलीजन है उनमें कैलाश पर्वत की इम्पोर्टेंस है। अभी क्या चल रहा है कि अभी मुद्दा थोड़ा सा ऐसा है कि भाई चाइना का भी थोड़ा सा इंडिया का भी, तो सोलह साल से तो कोई चढ़ाई नहीं है, दोनों कंट्रीज़ की तरफ से परमिशन ही नहीं है जाने की। इंडिया वाले बोलते हैं हमारी धार्मिक भावनाएं आहत होती हैं, वहाँ से वो लोग या चढ़ते भी होंगे तो अपने को नहीं पता चलती होंगी, कुछ तो ये लोग करते ही होंगे, ऐसा तो है नहीं भाई।
पर भाई हेलीकॉप्टर या प्लेन से तो जा ही सकता होगा कोई, मतलब अगर ट्राई करे तो देख सकते हैं कि सीधा टॉप पे जाओ तो क्या है।
जा सकते होंगे। देखो क्या है कि ऐसे चीज़ें नहीं दिखती हैं। आप जाओगे, आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हो कि कैलाश पर्वत के ऊपर जाओगे तो आपको कोई कुछ दिख जाएगा, कुछ मिल जाएगा। ये इत- ऐसी चीज़ें हैं, जैसे एंटार्क्टिका में भी बहुत सारी मिस्ट्रीज़ हैं। ऐसा बोला जाता है कि उसके अंदर भी एक एडवांस सिविलाइजेशन है, उसके अंदर भी बहुत कुछ है, एलियंस का हब है। लेकिन आप प्लेन के ऊपर से अगर प्लेन का यूज़ करके एंटार्क्टिका ऊपर से निकलोगे तो आपको क्या दिखाई देगा? कुछ नहीं दिखेगा आपको। ये सब चीज़ें हिडन होती हैं। भाई कैलाश पर्वत के अंदर क्या है, उसको क्यों इतना पूजनीय मानते हैं, उस कुछ हमारे ग्रंथों में जिस भी चीज़ के बारे में कुछ कहा गया है तो कुछ ना कुछ उसके पीछे लॉजिक होता है। अब ये आज के ज़माने के लोग नहीं समझ पाते उसको, हमेशा हर चीज़ को अपने पॉइंट ऑफ व्यू से समझने की कोशिश करते हैं, तो वो चीज़ें कहीं ना कहीं गड़बड़ हो जाती हैं।
भाई एलियंस के लिए भी कहते हैं कि वो भी वो रास्ता यूज करते हैं बहुत बारी।
वहाँ पे बहुत कुछ दिखता है आसमान में।
लद्दाख के दर भी दिखता है, अपना कैलाश पर्वत के भी लाइट्स दिखती हैं।
यूएफओ की शेप का कुछ दिखता है वहाँ पे, ऐसा कहते
रिसेंट में भी इंडिया में हुआ तो था कहीं की देखा गया एक यूएफओ टाइप का कुछ लाइटनिंग टाइप देखी गई है ट्रायंगल शेप की।
हाँ हाँ, लाइट टाइप की दिखी है। इंडिया में भी बहुत सारे एरिया फिफ्टी वन जैसी जगह हैं जहाँ पर मतलब बहुत यू- अ, कहा जाता है ऐसा कि एलियंस की आवन जावन लगी रहती है।
अच्छा।
हैं। इंडिया में कौन सा है, कौन सी जगह पे?
इंडिया में अपना एक दर्रा है ना, लद्दाख के दर, हाँ, वहाँ के रहवासी तो देखते ही रहते हैं कि भाई लाइट आ रही है, लाइट जा रही है।
अच्छा।
हाँ, बट फिर उनको क्या बोल दिया जाता है कि ये तो ड्रोन की टेस्टिंग चल रही है, एलियंस वगैरह कुछ नहीं है। भाई देखो एलियंस, आप मेरे को ये बताओ, अपना यूनिवर्स इतना बड़ा है, केवल हमारा ही सौरमंडल तो वो है नहीं जहाँ पर जीवन है। यहाँ पर अस्सी लाख से ज़्यादा ही सूरज हैं, छोटे बड़े डॉर्फ सन और बहुत सारे सौरमंडल है, और कितने तो लाखों प्लैनेट्स होंगे, हजारों भी नहीं, जो बिल्कुल धरती की तरह ही होंगे। इवन अभी तक नासा वाले भी कितने प्लैनेट्स ढूंढ चुके हैं जो धरती की तरह ही सूटेबल हैं जीवन के लिए। कुछ पे जीवन होगा भी, बट प्रॉब्लम ये कि हम हमारे पास वो टेक्नोलॉजी नहीं कि हम वहाँ पहुँच पाएँ। केपलर वगैरह आपने नाम सुना होगा, वो जीवन के लिए एकदम सूटेबल प्लैनेट्स हैं, धरती से भी बड़े हैं, धरती से भी बढ़िया हैं, लेकिन वहाँ हम पहुँच नहीं सकते, वो इतना दूर है। ठीक, तो जब इतनी सारे प्लैनेट्स हैं धरती जैसे, तो इतनी सारी सिविलाइजेशंस भी होंगी ना, वो आज तक हमसे कांटेक्ट कर पाए ना हम किसी को भी ढूंढ पाए आज तक।
ऐसा क्यों है?
पर ये तो सुनने में आता है भाई कि जैसे यूएफओ आया, किसी को एबडक्ट करके ले गया, शिप में ले गए, कुछ ले गए, तो ये सारे किस्से तो आए हैं। और ज़्यादातर तो एरिया 51 यूएस की तरफ ही ज़्यादा सुनने को मिलते हैं कि वहाँ हुए हैं सब।
भाई आपकी रिसर्च के हिसाब से, जैसे आप ऐसा कंटेंट बनाते ही हैं, एलियंस क्या एग्जिस्ट करते हैं नहीं करते? आपने कुछ रिसर्च करी है, देखा है ऐसा कंटेंट या फिर कहीं पढ़ा हो?
भाई इस चीज़ को बहुत सारे पहलू हैं। सबसे पहला पॉइंट तो ये कि एलियन तो एग्जिस्ट करते हैं, ठीक, but according to Fermi paradox हम सब इतनी दूर हैं और हमारा ब्रह्मांड भी एक्सपैंड होता जा रहा है, तो ना वो हमको कभी टच कर पाएंगे ना हम किसी और को टच कर पाएंगे, ठीक। दूसरी चीज़ कि हमारे धरती पर जो सिविलाइजेशन है उसे बहुत पहले एलियंस ने ही बसाया है, और एलियंस बाहर से कहीं से नहीं आते, वो हमारे बीच में ही रहते हैं, ज्वालामुखी के अंदर, धरती के नीचे या फिर समुद्र के नीचे। कुछ ऐसी जगह हैं जहाँ पर इंसान की इंसान की पहुंच अभी भी पूरी धरती में हम कहीं पर भी नहीं है। मतलब देखा जाए तो हम समुद्र का भी फाइव परसेंट एक्सप्लोर कर पाएँ, ठीक है। ऐसे दावे किए जाते भाई अंटार्कटिका में भी कुछ ना कुछ एलियंस के सबूत मिले। बहुत सारी जगह ऐसी हैं जहाँ पर एलियंस हो सकते हैं हमारे बीच में ही, वो धरती पर ही रहते हों, हमारे बीच में आते जाते रहते हों, कभी कभी ट्रैक हो जाते हैं।
बहरूपिया बन के अभी तो घूम सकते हैं।
हाँ, रेप्टाइलियन वाली थ्योरी तो आप सुनी ही होगी कि भाई
रेप्टाइलियन थ्योरी
रेप्टाइलियन थ्योरी में ये रहता है भाई कि वो इंसानों जैसे दिखते नहीं हैं अपने मूल रूप में, रहते तो वो सांप जैसे हैं, मतलब चेहरा उनका सांप जैसा रहता है और बॉडी ह्यूमन जैसी रहती है, लेकिन जब उनको धरती पर आना होता है तो वो इंसान जैसा चेहरा बना लेते हैं। लेकिन कभी कभी वो पकड़े भी जाते हैं। ऐसे बहुत सारे फेमस लोग रहे हैं। एक जर्मन रॉक बैंड था, इसका मेन लीड सिंगर था, जब कॉन्सर्ट हो रहा था उस दौरान एकदम से उसकी आंखें सांप जैसी बन गई थी, और ये बहुत सारे लोगों ने अपने मोबाइल उसमें कैप्चर किया था, मतलब हाँ कुछ सेकंड्स के लिए उसकी आंखें एकदम से रेप्टिलियन टाइप की हो गई थी।
हाँ, फोन में।
ये सर आजकल भी बहुत सारे इंटरनेशनल आर्टिस्टों की होती है, इंटरव्यू के दौरान उनकी आंखों पे फ्लैश मारा जाता है, पतली हो गई।
कभी पतली हो गई, कभी पलक झपकने लगी या कुछ हो गया।
हाँ हाँ हाँ।
मैं खुद एक रील देख रहा था, एक मतलब एक कॉन्फ्रेंस टाइप चल रही थी पॉलिटिकल, पता नहीं यूएस की थी कहाँ की थी, उसमें एक औरत पीछे खड़ी है जो भाषण दे रहा है उसके, और उसकी कैमरे पे उसके दांत चेंज हो रहे हैं, दांतों की शेप थोड़ी शार्पन और हो रहे हैं, उसकी आंखें थोड़ी वैसी हो रही हैं जैसे कि जैसे एक सांप की या रेप्टाइल की होती है।
हम्म। हम्म
बट इसको ये भी कहा जाता है ना कि यहाँ पे ये लोग एडिटिंग नहीं, मतलब कि जैसे इल्यूमिनाटी को लेकर कहा जाता है कि ये लोग डीमन से डील करते हैं तुम्हारी आत्मा की, तो वो सेटन या डीमन है बेसिकली उनके अंदर, क्योंकि एक बियॉन्से की भी रील वायरल हुई थी जिसके अंदर उसका फेस परफॉर्म करते हुए डीमन जैसा बना था।
एडिटिंग हाँ। डीमन जैसा हो गया था।
हाँ।
तो अब वो रेप्टाइलियन थ्योरी काम कर रही है या ये डीमन वाली थ्योरी काम कर रही है, पता नहीं चल रहा।
या फिर हम सभी एलियन, ऐसा भी हो सकता है कि हमने यहाँ आके कब्जा किया हो।
भाई देखो डीमन वाली बात तो बहुत अलग हो जाती है, है ना।
एलियन वाली अगर हम बात करें तो एक थ्योरी तो ये भी कहती है कि इंसान खुद ही एलियन है, मतलब उसका एवोल्यूशन धरती के एवोल्यूशन के साथ नहीं हुआ है।
अच्छा।
उसको मैं अभी आपको डिटेल में एक्सप्लेन करूँगा। और रेप्टेलियन वाली थ्योरी ये कहती है कि ह्यूमंस और सरपेंट ह्यूमंस दोनों एक टाइम पर साथ में ही धरती पर रहते थे, एक दूसरे की हेल्प करते थे। टाइम के साथ साथ वो लोग विलुप्त होते चले गए या फिर उन लोगों ने अपना रूप इस तरीके से छुपा लिया कि वो इंसानों के बीच में ही रहते हैं, लेकिन वो बताते नहीं है कि भाई हम जिसको बोलते हैं नागदेव जिसको बोला जाता था अपने यहाँ, उस टाइप के लोग। अभी भी आप थोड़ा सा स्टडी करोगे पता चलेगा कि हमारे यहाँ जितने भी बड़े बड़े जो ग्रंथ लिखे गए हैं या फिर चीज़ें लिखी गई हैं, उनमें इस तरीके के एंटिटीज़ का जिक्र मिलता है जो आधे सांप थे आधे इंसान थे।
अच्छा।
मंदिरों में ऐसी आपको मूर्तियाँ देखने को मिलेगी, साधु संतों की ऐसी मूर्तियाँ।
तो अपर फेस बेसिकली सांप वाला होता है।
अपर बॉडी ह्यूमन की रहती है और लोअर बॉडी स्नेक की रहती है। ये उन लोगों की रहती है जो ह्यूमंस के साथ फ्रेंडली रहते हैं। ठीक है, आपने मेसोपोटामिया, मिस्र और इस जगह पर भी आपने देखा होगा, बहुत सी जगहों पर इस टाइप की कार्विंग्स रहती हैं जहाँ पर केवल बॉडी ह्यूमन की है लेकिन फेस स्नेक का है। इस टाइप के जो होते थे वो ह्यूमंस के एनिमी माने जाते हैं। मतलब यहाँ पर भी दो टाइप के होते हैं, जिनका निचला हिस्सा सांप जैसा, ऊपर का इंसान जैसा, वो इंसानों से फ्रेंडली हैं।
हम्म अच्छा दोनों तरीके के हैं।
दोनों तरीके के हैं। और ये भी बताया जाता है कि धरती में जो पाताल लोक है उसके ऊपर रसातल होता है, सात तल होते हैं धरती में, तो रसातल में ये लोग अभी भी रहते हैं।
अच्छा जी।
अरे बाप रे।
और ये वैसे इनकी गायब होने की वजह नहीं कभी बाहर आ पाई कि भाई यही अगर ये लोग एग्जिस्ट करते हैं कि भाई क्यों, अगर ऐसा है तो क्यों गायब हुए, वैसे ही क्यों नहीं रहते हमारे साथ अगर जैसे पहले रहते थे, अगर ये सच है तो।
भाई देखो, पहले क्या हुआ था, अलग टाइप की सभ्यता होती थी। पहले आप देखोगे कि मिस्र के जहाँ पिरामिड्स हैं यहाँ पर इजिप्ट में, वहाँ पर बहुत सारे ऐसे आपको आ, क्या बोलते हैं, पुराने ज़माने के लोग हैं जो किसी का सिर चील गिद्ध जैसा है, है ना, आधे जानवर आधे इंसान। उस टाइम में ये सब चीज़ें बहुत कॉमन थी। ठीक है कि भाई आधे इंसान आधे जानवर टाइप के लोग रहते थे, वो सब मिलकर रहते, सब प्रकृति के साथ संबंध रखते थे।
बॉडी लाइन की और फेस ह्यूमन
भारत में भी ऐसे ही होता था। समय के साथ साथ इन सब चीज़ों के लिए लोगों की धारणाएं बदलती चली गई, है ना। लोग इनको अपना दुश्मन मानते चले गए। ह्यूमंस की जो आबादी है वो बढ़ती चली गई और इस टाइप के लोगों का महत्व ख़त्म हुआ, इस टाइप के लोगों की वैल्यू ही नहीं रह गई, है ना। और ये जो लोग हैं ना, इनका मेन पर्पज़ ये नहीं था कि इन्हें इंसानों के साथ रहना है। इंसान अपना अलग रह रहे थे, ये अपना ज्ञान और वो चीज़ें शेयर करते थे इंसानों के साथ, वो भी उनके साथ जो कि चुने हुए होते थे। ऐसा नहीं कि स्कूल या कॉलेज खोल रखे हैं रेप्टिलियन ह्यूमंस ने या सांपों ने, है ना। वो गुरु होते थे, है ना। जैसे पतंजलि गुरु के बारे में भी बोला जाता है, जिन्होंने योग शास्त्र लिखा था कि भाई वो आधे इंसान थे आधे नाग थे।
अच्छा।
हाँ
सर ये तो पहली बार सुना है, क्योंकि अभी तक तो यही सुना था वो ऋषि मुनि थे और नॉर्मल इंसान की तरह ही थे।
भाई देखो, जिन लोगों को ये चीज़ हज़म नहीं होती, कुछ लोगों की धार्मिक भावनाएं आहत हो जाती हैं, तो वो कहते हैं कि नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं था, वो तो ऋषि थे, है ना।
जो योग है, योग की सबसे पहली योग जिसने बनाया था वो थे आदिनाथ भगवान शंकर, लेकिन उन्होंने कोई पुस्तक नहीं लिखी थी। भगवान शंकर का नागों के साथ क्या संबंध है सभी जानते हैं। और पहला ग्रंथ जो योग पे लिखा गया था वो महर्षि पतंजलि ने लिखा था। और पतंजलि महर्षि के बारे में बोला जाता है कि भाई वो आधे इंसान आधे नाग थे,
ये लिखा हुआ है हमारे ग्रंथों में।
ये लिखा हुआ है। और आप बहुत सारी प्राचीन मूर्तियां देखोगे मंदिरों में महर्षि पतंजलि की जो हैं, वो देखते ही समझ जाओगे कि भाई ऊपर से वो जो है वो मनुष्य है योगी जैसा, नीचे से उनका धड़ जो है वो सांप जैसा है। एक जगह मैंने ये भी पढ़ा हुआ था, आ, योग का ही कोई ग्रंथ है, उसका हिंदी में ट्रांसलेशन था कि जो महर्षि पतंजलि जब पढ़ाते थे तो वो पर्दे के पीछे छिपकर पढ़ाते थे।
अच्छा।
जब योग की शिक्षा देते थे, क्योंकि उन्होंने कंपाइलेशन किया था योग शास्त्र का, जो आज के ज़माने में योगा नाम से प्रसिद्ध हो गया बहुत ज़्यादा। तो वो पर्दे के पीछे छिपकर पढ़ाते थे। और अगर एक बार ऐसी घटना हुई थी कि पर्दा गलती से हट गया था, तो जो पढ़ने वाले थे वो तो सारे ह्यूमंस ही थे, क्योंकि वो उनको योग की शिक्षा दे रहे थे। तो जैसे ही पर्दा हट गया तो कुछ ऐसा नज़ारा सामने आया, तो महर्षि पतंजलि के जिह्वा में हज़ारों फन थे, ऐसा लिखित में है, हज़ारों फन थे। तो उन्होंने उससे अग्नि निकाल कर उस पूरी जगह को भस्म कर दिया,
अरे तेरी।
और उन बच्चों को भी जिन्होंने देख लिया था।
सब भस्म कर दिया, सब खत्म कर दिया, कोई नहीं बचा।
अच्छा।
तो ये सब चीज़ें क्या हैं, आप जितना ज़्यादा डीप में स्टडी करोगे ना, आपको अलग अलग चीज़ें पता चलेंगी। आप मंदिरों में जाओगे तो आपको यूएफओज वगैरह बनी दिखेंगी, आपको ऐसे लोग बने दिखेंगे।
भाई मंदिरों में ऐसे भी कार्विंग्स है कि किसी का सर है और वो एलियन जैसे हम देखते हैं कि यहाँ से बड़ा सर है तो वो ऐसे भी चीज़ें फिगर्स कार्व्ड है मंदिरों में।
यस यस, वो मंदिरों में नहीं, वो तो फिर आपने मेसोपोटामिया के टेम्पल्स में देखे होंगे, क्योंकि अपने मंदिरों में कभी भी स्कल्स की कार्विंग नहीं होती है, है ना।
हाँ।
हमारे यहाँ देवी देवताओं की कार्विंग्स होती हैं, ठीक है, जहाँ पर मतलब चित्रों के द्वारा ही संदेश दिया जाता है, पूरी चीज़ें बताई जाती हैं। तो ये सब चीज़ें विलुप्त हो चुकी है। तमिलनाडु में एक ऐसा गांव है जहाँ पर क्या है, बहुत छोटे छोटे घर हैं, सांप के बिल जैसे, तो उसके अभी वो खाली पड़े हुए हैं। तो लोकल्स बताते हैं कि पहले यहाँ पर ऐसे लोग रहते थे जो सांप जैसे थे, उनके घर हैं बिल जैसे, तो वो इंसानों के साथ ही रहते थे और अपना नॉलेज शेयर करते थे।
हाँ।
वैसे जो ये मैन इन ब्लैक वगैरह वाली जो मूवीज है उसमें भी यही दिखाते हैं कि वो एलियन सांप जैसे से होते हैं और बॉडी ह्यूमन की ले लेते हैं और उनका मुंह हट जाता है उनका, तो वो वो हो जाते हैं, सांप से बन जाते हैं।
मुंह कैसा भी होता है।
पता नहीं क्या है ये, मतलब जैसे जैसे धुआं उठता तो कोई ना कोई बात रही होगी इसके
ये कॉन्सेप्ट भी वहीं से ही आया है।
डेफिनेटली
पीछे।
और आपने ये भी कहा कि हो सकता है कि हम बाहर से आए हों, इसके पीछे भी एक लॉजिक है।
हाँ जी, इसके पीछे बहुत स्ट्रांग लॉजिक है।
बताओ सर।
देखो क्या है कि धरती पर जितने भी जीव हैं, जीवित लोग हैं, जीवित में मतलब कीड़े मकोड़े पक्षी जो भी हैं, जानवर, वो सब एवोल्यूशन के साथ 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 अपने आप को धरती के हिसाब से चेंज करते आए हैं भाई, ठीक है।
जो पहले मछली नहीं थे वो पानी में रहने लगे, धीरे धीरे मछली बन गए। जो जो पानी में रह के बाहर आए उनके पंख निकल आए। एवोल्यूशन बहुत सैकड़ों हज़ारों सालों में हुआ, सबकी अपनी अपनी चीज़ें चेंज हुई, तो वो प्रकृति के साथ जुड़े रहे। उनके अंदर प्रकृति वाले गुण हैं, जैसे कि सांप के अंदर गुण है कि वो धरती पर चलता है तो उसे कितने बीस तीस किलोमीटर दूर से अगर भूकंप आ रहा होता है ना तो उसको पहले पता चल जाता है भूकंप आने वाला है, है ना। जो वेल मछली है वो भाई कम्युनिकेशन कर लेती है अल्ट्रासोनिक वेव से समुद्र के अंदर। पक्षी होते हैं वो बिना किसी फ्लाइट, बिना जीपीएस सिस्टम के, धरती से जुड़े जीपीएस से वो एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट सफ़र कर जाते हैं, वो रास्ता नहीं भटकते हैं, है ना।
हाँ भाई, जानवरों के कहा जाता है कि जीपीएस होता है।
जानवर आजकल नहीं, जीपीएस होता है उनका नेचुरल, क्योंकि हर जानवर की क्वालिटी होती है और वो प्रकृति में चेंजेस नहीं करते, प्रकृति के हिसाब से खुद को ढालते हैं, है ना भाई।
हाँ।
जो जहाँ मिला वहाँ के हिसाब से खाना शुरू कर दिया, वैसे उनके बाल निकल आए, है ना, वैसे उनके सींग आ गए या सींग विलुप्त हो गए। लेकिन इंसानों के साथ पूरी दुनिया में ऐसा कहीं नहीं होता कि वो वहाँ के माहौल के हिसाब से विलुप्त एडजस्ट हो जाएं।
भाई लेकिन इंसानों के लिए पर कहा जाता है ना पहले बंदर थे, जैसे जो एवोल्यूशन उसमें दिखाया है कि भाई
भाई पहले वो उस पर भी बात करेंगे, वो भी मैं आपको बताऊंगा, बढ़िया मज़ेदार चीज़ है कि एप्स से, बंदर से तो नहीं, एप्स से अपन, हाँ, डार्विन्स थ्योरी के अकॉर्डिंग इंसान बने, है ना।
वो बने हैं।
लेकिन देखो अगर वो थ्योरी सही होती है ना, तो हमारे अंदर कुछ तो ऐसे गुण होते जो धरती से जुड़े हुए होते हैं। हमारे अंदर ऐसी क्या क्वालिटीज़ है, हमें हर इंसान ने हमेशा प्रकृति को अपने हिसाब से ढालने की कोशिश की है, प्रकृति के हिसाब से वो कभी नहीं ढला है कि भाई यहाँ नेचर ऐसा है, चीज़ें ऐसी, रिक्वायरमेंट ऐसी, बोले नहीं नहीं। बर्फ़ में रहने वाला जानवर बर्फ़ के साथ ढल जाता है, लेकिन इंसान वहाँ पहले घर बना लेगा, पहले आग जला लेगा, पेड़ काट देगा, सड़क बना लेगा, जीपीएस चाहिए उसको, हर चीज़ आर्टिफिशियली बना रहा है वो, क्योंकि नेचर में हर चीज़ मौजूद है लेकिन वो उसका इस्तेमाल नहीं करता। दूसरी, ये पहला पॉइंट है कि इससे पता चलता है कि इंसान का जो एवोल्यूशन है वो धरती में बाकी जीवों के साथ नहीं हुआ है, वो बाहर कहीं से आए हैं। दो पैरों पर चलने वाला इंसान ही है जिसकी रीढ़ की हड्डी में हमेशा दर्द रहता है, पीठ में दर्द रहता है। क्यों रहता है? क्योंकि दो पैरों पर चलना धरती की ग्रेविटी के हिसाब से बहुत अननेचुरल है। इसी की वजह से सबसे ज़्यादा बोन का पेन्स का जो बोन में पेन की जो प्रॉब्लम होती है वो ह्यूमंस को होती है, किसी भी और जानवर को नहीं होती, क्योंकि उनका स्ट्रक्चर धरती की ग्रेविटी के हिसाब से एडजस्ट हो चुका है, ढल चुका है।
भाई लेकिन जैसे आप कह रहे हो कि चलो कोई बर्फ़ में रहने वाला जानवर है, उसके पास नेचुरली ऐसे हेयर है कि वो ठंड में सरवाइव कर सकता है, जो भी उसकी बॉडी का अडाप्ट कर लेती है।
हम्म।
ऐसा नहीं है कि ह्यूमंस प्रकृति के हिसाब से नहीं हो रहे, कुछ बहुत चीज़ें,
भाई अमेरिका, जब मान लो ऐसी कोई कंट्री है जहाँ पर माइनस में टेम्परेचर है, वहाँ ह्यूमंस के बाल नहीं उगे बड़े बड़े
बट सिर्फ हम फिर वही चीज़ को कंपेयर कर रहे हैं, और बाकी और भी तो चीज़ें जो हम प्रकृति के हिसाब से हमारे साथ हमारे साथ इवॉल्व हो रही हैं, तो ऐसा कह सकते हैं।
जैसे।
जैसे अफ्रीका में भी उनके बॉडी की कंडीशन अलग होती है इंसानों की, जैसे वहाँ स्किन थोड़ी थिक होती है, बाल बालों की कंडीशन, शक्ल, बिल्ट थोड़ी ऐसी होती है।
हम्म हम्म।
जैसे कहा जाता है ना पहले की, पहले के लोगों की हाइट ज़्यादा होती थी, फिर कम कम होने लगी।
हम्म छोटी होती जा रही है धीरे धीरे।
हाँ, तो प्रकृति के साथ ही हो रही है।
हिसाब से हो रहा है, ऐसा नहीं है ह्यूमन बिल्कुल ही नहीं है।
प्रकृति के हिसाब से हो रहा है क्योंकि जब से मनुष्य धरती पर आया है उसके बाद से तो उसको सैकड़ों साल हो गए ना, तो सैकड़ों साल का एवोल्यूशन तो है, कल ही थोड़ी आए हो।
अच्छा। हम्म।
पुश्तों की पुश्तों की पुश्तें तो रह रही हैं।
हाँ मतलब ऐसा हो सकता है, जरूरी नहीं है।
ये ऐसा पॉसिबल है कि जो ह्यूमंस हैं उन्हें यहाँ पर रखा गया हो, या फिर हम कहीं और की सिविलाइजेशन हो जो यहाँ पर आकर रहने लगे हो। हमने खुद देखा हो कि भाई ये जगह सूटेबल है हमारे लिए, हम यहाँ एवोल्यूशन के हिसाब से तो नहीं हुए लेकिन सूटेबल तो है, यहाँ हम रह सकते हैं। अब इतना टाइम हो गया है कि देखो अब ऑब्वियसली धूप में रहोगे तो काले पड़ ही जाओगे, है ना। वो एक वो हमारा नेचर है, वो हमारी क्वालिटी है। भाई धूप में आप भी खड़े हो जाओ, दिल्ली में खड़े होगे तो आप भी काले ही पड़ जाओगे। ऐसा तो है नहीं कि अफ्रीका जाके ही काले पड़ोगे, है कि नहीं?
हाँ बिल्कुल। हाँ।
तो दो थ्योरी है। पहला तो ये है कि ह्यूमंस भी एलियंस हो सकते हैं जब हम एलियंस की खोज कर रहे हैं, और दूसरा ये है अकॉर्डिंग टू डार्विन्स थ्योरी भी, ये भी बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी में रही है। पहले लोग इस पर बहुत आंख मूंद कर बिलीव करते थे क्योंकि इसको पढ़ाया जाता था कि भाई एप्स से ह्यूमन बने, लेकिन अभी भी इसके बीच की जो बहुत सारी स्टेजेस हैं वो प्रूव नहीं हो पाई हैं, वो गायब ही हैं। बट चूंकि हमारे पास कोई और अल्टरनेटिव नहीं है अभी, इसलिए ह्यूमंस इस चीज़ पर बिलीव करते हैं कि ठीक है हमारे पास एक रेफरेंस है जिसको हम मानते हैं, वो भी अभी इनकम्प्लीट है, उसके बीच की बहुत सारी स्टेजेस नहीं है। और अभी भी अफ्रीका के पास में ही जब खुदाई हुई थी तो कुछ ऐसे ह्यूमंस के बोन्स निकले थे जो इवोल्यूशन की जो पूरी स्टेजेस है उनमें किसी से ही मैच नहीं करते थे। इवोल्यूशन जो हुआ था ना एप से लेके ह्यूमंस का जो बोलते हैं, उसमें अलग अलग स्टेजेस पे बोन्स का अलग अलग स्ट्रक्चर था। एक ऐसी प्रजाति मिली ह्यूमंस की जो उन सबसे ही अलग थी। अब या तो वो बिल्कुल अलग थे जो गायब हो गए, विलुप्त हो गए, या फिर हमारी जो थ्योरी एवोल्यूशन की उसमें कहीं ना कहीं चेंजेस की ज़रूरत है क्योंकि ये एक नई चीज़ मिली है। ये अभी रिसेंट की ही डिस्कवरी है।
हम्म।
तो मतलब ऐसा भी हो सकता है जो वो एक इंस्टा पे रील वायरल हो रही है कि मार्स से हम लोग यहाँ पर आए हैं,
हाँ मार्स पे कहते हैं कि एक एक्सप्लोजन, न्यूक्लियर वॉर चल रही थी वहां पे, तो वो तबाही हो रहा था पूरा एक तरीके से, और लोग यहाँ आ गए।
तो कुछ लोग बच के यहाँ आए।
एक बहुत फेमस केस भी है, एक बच्चा था, वो ये दावा करता था कि मैं मार्स से आया हूँ,
अच्छा।
मैं मतलब मेरा पुनर्जन्म हुआ है लेकिन मैं धरती पर पैदा हो गया, मैं मार्स का रहने वाला हूँ। तो उससे पूछा गया कि भाई मार्स में जब तुम रहते थे तो कैसा क्या था? तो उसने बताया कि जब हम मार्स पर रहते तो हम धरती पर आया करते थे, ठीक है। तो हम जिस टाइम पे आते उस टाइम पे जो पिरामिड्स हैं उनका कंस्ट्रक्शन चल रहा था। ये उस लड़के ने बताई बातें।
कहाँ का है लड़का?
ये आ, मेरे को देखना पड़ेगा, याद नहीं आ रहा, बहुत पुराने किस्सा है।
<laughs> यही है तेरे गांव का।
कोई से गांव का तो नहीं।
यही है बागपत का है।
<laughs>
तो भाई उसने बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन बताई। उसने बोला कि हम कैसे मान लें कि भाई कंस्ट्रक्शन चल रहा था, तो उसने बोला कि पिरामिड के अंदर जो एक स्ट्रक्चर बना हुआ है ना, बिल्ली टाइप की बैठी हुई है, बोले उसके कान के दर से एक सीक्रेट एंट्रेंस है, तो जब उस चीज़ के अकॉर्डिंग जांच की गई तो भाई वाकई में वो जो स्ट्रक्चर कांच के अंदर से एक सीक्रेट एंट्रेंस निकला उसके अंदर जाने का।
अच्छा जी।
हाँ, अब ये बंदा जो लड़का था ये सही बोल रहा था या नहीं ये नहीं पता, इसका कोई प्रूफ नहीं है, लेकिन उसने ये जो चीज़ बताई थी ये सही थी, जो सीक्रेट एंट्रेंस था वो मिला था उसका अकॉर्डिंग।
अरे बाप रे।
तो भाई देखो अभी चल क्या रहा है ना भाई, सोशल मीडिया पे इतना कंटेंट जनरेट हो रहा है, उसमें नाइन्टी परसेंट तो फेक है। इतनी एडिटिंग चल रही है भाई, कोई कोई कुछ भी दावे कर रहा है कि मैंने भाई रेप्टिलियन ह्यूमन को देख लिया, या मैं खुद ही एलियन हूँ, मैं डेविल हूँ, भूतों के किस्से भी, मैं Time Travel हूँ।
मैं Time Traveler हूँ, ये भी कह रहे हैं लोग मैं Time Traveler हूँ।
एक बहुत फेमस किस्सा था जो बाद में फेक साबित हुआ था। एक बंदा था यूएस का, उसने प्रूव किया था कि मैं Time Travel हूँ, मैं गया और खुद से ही मिल के आया।
हाँ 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 हाँ।
उसने अपनी सेल्फी भी डाली थी, शुरुआत में लोगों ने बहुत बिलीव किया, बाद में पता चला कि सब फेक था।
हम्म।
तो असली और नकली के चक्कर में ना इतनी चीज़ धुंधली हो चुकी है ना कि आप समझ नहीं सकते भाई कि आपको जो दिख रहा है सोशल मीडिया पे वो कितना सही है कितना गलत है।
अच्छा भाई एक चीज़ और, अगर जैसे आपने बोला एलियंस पहले आया करते थे, तो मतलब उनके पास पहले टेक्नोलॉजी, पहले के लोगों के पास, अगर पहले के लोगों को हम बोले कि एलियंस है, तो उनके पास एडवांस टेक्नोलॉजी थी हमसे, क्योंकि अब बोलते हैं कि हम ज़्यादा एडवांस हैं आज की डेट में।
भाई ये है मिलांकोविच साइकिल, जिसमें हर जनरेशन को लगता है कि हम सुपीरियर हैं, हमसे पहले वाले कम एडवांस थे, है ना। देखो जैसे कि आप अजंता एलोरा का मंदिर देख लो, उनका जो स्ट्रक्चर है भाई एक पूरे पहाड़ को काट के ऊपर से नीचे कार्व करके बनाया गया है, है ना। उसको जब आप जाके देखोगे तो आप कह ही नहीं सकते कि भाई ये चीज़ ह्यूमंस ने बनाई होगी इतने सालों पहले। उनके पास एडवांस टेक्नोलॉजी थी, लेकिन समय के साथ साथ चीज़ें इतनी बदल गई कि हम उस चीज़ को समझ ही नहीं पा रहे, वो चीज़ विलुप्त हो चुकी है।
हाँ।
हम्म।
तो मतलब
पिरामिड्स की बात करें अगर,
इनका भी नहीं पता लग पाया भाई कैसे क्या मतलब कैसे पॉसिबल हुआ बनना पिरामिड का।
पिरामिड्स को भी कहा जाता है,
पिरामिड कैसे बने, बहुत सारी थ्योरीज हैं, ऐसे बना होगा वैसे बना होगा,
इतना बड़ा स्टोन एकदम टॉप पे कैसे आया?
कैसे उनको पता कि पिरामिड के बारे में खास पॉइंट ये है भाई, स्पीड ऑफ लाइट जो होती है ना भाई, वही उनके जो अपना लैटिट्यूड या लॉन्गिट्यूड जो रहता है ना, सेम स्पीड ऑफ लाइट जैसे ही है, मतलब थोड़ा बहुत पॉइंट्स का अंतर है।
अच्छा।
दूसरी चीज़, पिरामिड जब बना रहे थे उनको मालूम था कि ट्रायंगल शेप जो होता है ना दुनिया का स्ट्रॉन्गेस्ट स्ट्रक्चर होता है, वो किसी और फॉर्म में भी बना सकते हैं, बट उनको मालूम था कि ये चीज़ सालों तक रहनी चाहिए, वो आज भी खड़ा हुआ है।
और प्लस वो कॉन्स्टेलेशन के जो स्टार्स हैं उनसे मैच होती है उसकी टिप।
हाँ, ओरायन के जो तीनों, ओरायन बेल्ट के तीन जो स्टार्स हैं उनके साथ तो अलाइंड है ही वो।
हाँ।
तो ये सब चीज़ें कोइंसिडेंस नहीं है, ये सब साइंटिफिक चीज़ें हैं, है ना। हमको केवल मॉन्यूमेंट्स दिखते हैं कि भाई ये ऐसा वैसा, अपने यहाँ के इजिप्ट से क्यों जाना, इजिप्ट क्यों जाना, अपने यहाँ भारत में आप देखो मंदिर इतने इतने बेहतरीन मंदिर बने हुए हैं।
इंडिया में ही ऐसे मंदिर है भाई।
एक मंदिर ऐसा है जिसके मतलब खम्भों को जब आप देखोगे पिलर्स को, इतने स्मूथ हैं, जैसे मशीन से कटिंग करके बिल्कुल स्मूथ बनाया गया हो।
स्मूथ भी है भाई और कुछ कुछ तो ऐसे पिलर है कि टिके नहीं हुए गैप है नीचे।
गैप है बीच में से, हवा में है, है ना।
हवा में टिक हवा में है वो।
एक एक मंदिर ऐसा है जिसके पत्थर के खम्भों पे आप टच करोगे तो सात सुर निकलेंगे, अंदर से वो इस तरीके से वो खोखले हैं।
हाँ।
मूर्तियां ऐसी ऐसी हैं कि मतलब भारत के मंदिर ही आपको बता देंगे कि वो टेक, जो कंस्ट्रक्शन टेक्नोलॉजी उस टाइम की इतनी एडवांस थी, तो आप सोचो वो ऐसे तो नहीं कि हाथ में कील हथौड़ा लेकर उन लोगों ने बना दिया होगा। कील हथौड़े वाला स्ट्रक्चर है जहाँ पर अपना ईस्टर आइलैंड में, जहाँ बड़ी बड़ी खोपड़ियाँ बनी हुई हैं वो, है ना, वो चीज़ बनाई जा सकती है भाई, वो उसमें भी चार पांच पीढ़ियाँ लग जाएंगी,
हाँ हाँ हाँ। पर इसमें इतनी डिटेलिंग मंदिरों में हमारे ऐसी की गई है तो भाई ये
बिना मशीन के पॉसिबल ही नहीं है। इवन मैं जहाँ रहता हूँ भोपाल में, वहाँ भोजपुर का मंदिर है, ऐसा कहा जाता है कि उस मंदिर को एक रात में बनाया गया था, एक रात में।
अच्छा।
तो वो जैसी सुबह हुई तब तक कंस्ट्रक्शन पूरा नहीं हो पाया, तो वो मंदिर अधूरा ही है। लेकिन जब आप देखोगे ना बना हुआ, तो जितना बना है वो एकदम सॉलिड, एकदम शार्प, और जितना छूट गया वो आधा अधूरा। लेकिन आज तक वो ना टूटा ना उसका कुछ बिगड़ा। और वहाँ पे इतने शार्प कटे हुए पत्थर बड़े बड़े पड़े हुए हैं, जैसे कंस्ट्रक्शन साइट में होते हैं ना, इतने हज़ारों साल पुराना मंदिर।
वहां पे किन की पूजा होती है?
वहाँ पे भगवान शिव की पूजा होती है, एशिया का सबसे बड़ा शिवलिंग है वहाँ पे।
अच्छा।
उसकी भी एक खासियत बताता हूँ, उससे शायद बीस तीस किलोमीटर दूर है भीम बैठका। भीम बैठका वो जगह है जहाँ पे अज्ञातवास के दौरान ये पांडव छुप के रहते थे। तो जब आप वहाँ जाओगे ना तो आप पहाड़ों को देखोगे ऐसे घर टाइप का बना रखे उनने, ठीक है। तो जो उनके साथ थी कुंती, वो वहाँ से भोजपुर आया करती थी भगवान शिव की पूजा करने पैदल।
हाँ हाँ।
तो वो नॉर्मल हमारे साइज़ के नहीं थे, वो बड़े बड़े थे, उनके लिए वो बहुत कम दूरी रहती होगी। तब कुंती भी बड़ी होंगी और भीम तो और बड़े होंगे। अपन को अभी कार से आने में एक घंटा लग जाता है। प, अ, अ, कौन सी जगह थी यार वो,
कौन सी वाली?
भीम बैठका, सॉरी।
हम्म।
हमको भीम बैठका से भोजपुर जाने में एक घंटा लग जाता है कार से। वो लोग वो रोज़ सुबह पैदल जल चढ़ाने आती थी, तो इसलिए उनका शिवलिंग भी इतना बड़ा है। मतलब अपन जैसे एक के ऊपर एक तीन खड़े हो जाएंगे ना, तब वो इतना बड़ा शिवलिंग दिखेगा आपको। उसमें वो जल चढ़ाती थी, तो सोचो वो खुद कितनी बड़ी होंगी।
भाई उस टे, टेक्नोलॉजी तो भाई उस टाइम पे भी बढ़िया ही थी कि भाई।
हाँ, आप वो शिवलिंग आप देखोगे ना, वो इतना बड़ा, इतना शार्प और सॉलिड एक स्टोन का बना हुआ है, और वो इतना चिकना है कि आप उसको कार्विंग करके बना ही नहीं सकते। वो अलग ही दिखता है कि वो एडवांस टेक्नोलॉजी थी उस टाइम का, ज्ञान भी उच्च स्तर का था, टेक्नोलॉजी भी उच्च स्तर की थी, जो समय के साथ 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 विकृत होती गई या भूली भूल भुला दी गई एक तरीके से, है ना।
और भाई विमान भी उड़ने वाले जो विमान है वो भी बहुत ज्यादा थे पहले भाई, हमारे शास्त्रों में भी मेंशन्ड है कैसे।
विमान शास्त्र भाई, हाँ जी, बहुत अच्छी चीज़ याद दिलाई आपने। अपना विमान शास्त्र है, हर चीज़ का शास्त्र है। दवाइयों के लिए आयुर्वेद है, वैसे विमान बनाने के लिए विमान टेक्नोलॉजी, एरोनॉटिक्स के लिए विमान शास्त्र है। उसमें अड़तालीस से ज़्यादा प्रकार के विमान बताए गए हैं, जो कि मतलब पेट्रोल या डीजल से नहीं, मरकरी का या पारे का इस्तेमाल करके चलते हैं, जो एंटी ग्रेविटी टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हैं।
अच्छा।
जे और उनका स्ट्रक्चर वैसा ही है जैसा आजकल अपन यूएफओ बनाते हैं,
ओ।
गोल वाला हो।
गोल वाला स्ट्रक्चर।
तो भाई ये सब चीज़ें
और ये कितना पुराना है? ये कितने पुरानी
विमान शास्त्र यार कम से कम नहीं तो बारह तेरह सौ साल तो पुराना हो गई। शास्त्र देखो सबसे पहले जो आए थे वो आए थे वेद, फिर पुराण, फिर उसका शास्त्र, धीरे धीरे अलग अलग चीज़ें उपनिषद वगैरह सब बनती गई। तो मतलब हज़ारों साल पुराने किसी भी किताब में अगर इस तरीके की चीज़ों का जिक्र है तो कोई ये तो नहीं बोल सकता ना कि कोई बैठा होगा सोचा होगा चलो विमान शास्त्र लिखता हूँ। विमान मतलब
उस टाइम पे प्रेजेंट होंगे वो उन्हें चीजें पता होंगी तभी वो लिख पाए हैं।
हाँ। उनको पता था कि विमान नाम की कोई चीज़ होती है। अगर हमला भारतीय संस्कृति या प्राचीन ज़माने की संस्कृति इतनी ही पिछड़ी होती तो हमारी हिंदी या संस्कृत में एयरक्राफ्ट के लिए कोई शब्द ही नहीं होता, बट था विमान। तो क्यों था? क्योंकि उस टाइम वो चीज़ अवेलेबल थी और उस टाइम कहीं ना कहीं ऐसा माना जाता है कि भाई उस टाइम अलग प्लेनेट से आने वाले या एडवांस टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजी वाली कोई सिविलाइजेशन थी जो ह्यूमंस के साथ कांटेक्ट में रही थी,
हम्म।
हम्म।
जिसकी वजह से ये चीज़ें पॉसिबल हुई हैं।
जिसकी वजह से चीज़ें पॉसिबल हुई।
ये तो भाई कह सकते हैं कि ऐसा कुछ था, लेकिन भाई मजा आ गया यार इस podcast में, इतना इंटरेस्टिंग हुआ है ना ये, मजा आ गया भाई।
सही में भाई हमें तो मज़ा आ ही गया। और मैं चाहता हूँ कि ऑडियंस को अगर और ऐसा कंटेंट देखना है तो गौरव भाई डेडिकेटेडली ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस बनाते हैं। लास्ट टाइम हमने इनसे Horror की बातें करी थी, इस बार इनसे एलियंस और Time Travel की बातें करी। और अगर आपको पार्ट थ्री भी चाहिए तो कमेंट कर दो कि भाई फिर से हम गौरव भाई को इनवाइट करें। तो गौरव भाई से जुड़ने के लिए सारी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में मेंशन्ड है, इनके चैनल का गोल बटन भी यहाँ कहीं आ रहा है और डिस्क्रिप्शन में इनके बाकी चैनल्स के और इंस्टाग्राम के भी लिंक है, तो जाके भाई को फॉलो कर लो, प्यार दिखाओ। और हम मिलेंगे आपसे ऐसे ही मज़ेदार podcast में। Till then bye bye, take care. और हाँ, आप हमारी मर्च भी चेकआउट कर सकते हो realhit store dot com पे, नए डिज़ाइन अपलोड हो गए हमारे पास, जैसी सैम्पल आएंगे हम भी पहन के बैठ जाएंगे। और uh, मिलते हैं आपसे नए podcast में। Bye bye, take care.
जी बाय बाय, जय श्री राम।
जय श्री राम।